आज हम लोग करने वाले हैं awakening Alvaro versus normal Alvaro skill comparison. एक तरफ है अवेकनिंग alvaro जो एक ग्रेनेड को तीन नेट्स में बदल देता है और वहीं नॉर्मल alvaro ये कारनामा नहीं कर सकता है। तो हम लोग करने वाले हैं कुछ टेस्ट जिससे ये क्लियर हो जाएगा कि आपको अपडेट के बाद अवेकनिंग alvaro यूज करना है या फिर नॉर्मल alvaro। फर्स्ट टेस्ट होने वाला है वॉल ब्रेकर टेस्ट। इस टेस्ट में हम लोग ये देखेंगे कि सामने लगी हुई ग्लू वॉल को कम से कम नेट्स में कौन सा alvaro तोड़ सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग नॉर्मल alvaro से ट्राई करते हैं। तो दो ग्रेनेड्स यहाँ पे फेंक चुके हैं, अभी तक सिर्फ वॉल के ऊपर क्रैक्स आए और जैसे ही तीसरा नेट गया यहाँ पे कंप्लीटली वॉल डिस्ट्रॉय हो चुकी है। तो मतलब नॉर्मल alvaro से तीन ग्रेनेड्स लगेंगे आपको वॉल को ब्रेक करने के लिए। वहीं अगर बात करें हम लोग अवेकनिंग alvaro की, तो यहाँ पे टोटल दो ग्रेनेड्स लगे हैं। मतलब पहले ग्रेनेड से यहाँ क्रैक्स आ चुके थे वॉल्स के ऊपर और दूसरे नेट से कंप्लीटली वॉल डिस्ट्रॉय हो चुकी है। सेकेंड टेस्ट होने वाला है level four vest versus net. पहले हम लोग नॉर्मल alvaro से नेट फेंक कर देखने वाले हैं कि सामने ओपोनेंट जो लेवल फोर की वेस्ट पहने हुए है वो कितने ग्रेनेड में नॉक होने वाला है। तो एक नेट जा चुका है, उसकी यहाँ पे 50% एचपी कम हुई है और दूसरा नेट जाते ही यहाँ पे वो नॉक हो चुका है। तो नॉर्मल हयातो से दो ग्रेनेड लगेंगे अगर आपका ओपोनेंट लेवल फोर की वेस्ट पहने है तो। सेम टेस्ट हम लोग करने वाले हैं अवेकनिंग alvaro से और देखने वाले हैं कि कितने नेट्स लगेंगे प्लेयर को नॉक करने के लिए। और ये क्या, ये तो एक ही नेट में नॉक हो चुका है। तो मतलब अवेकनिंग alvaro बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। एक ही नेट से लेवल फोर की वेस्ट ऐसे गायब हो गई जैसे arrow gaming के सब्सक्राइबर्स के सामने से ओपोनेंट। थर्ड टेस्ट होने वाला है रिफ्लेक्ट नेट। जब हम लोग नॉर्मल हयातो से नेट कुक करते हैं और विंडो के अंदर फेंकते हैं तो ओपोनेंट आपको कुछ इस तरह से बाहर आकर मार देता है, क्योंकि आप उसके सामने नेट कुक करते हो और उसको पता होता है कि वो नेट विंडो के अंदर ही जाने वाला है, वो फौरन बाहर आकर तुमको नॉक कर देता है। जब ये टेस्ट हम लोग ने अवेकन alvaro के साथ करा तो रिजल्ट कुछ और ही थे, क्योंकि यहाँ पे ओपोनेंट का पोपट हो चुका था। तो जैसा आप वीडियो में देख सकते हो, मैंने नेट कुक करा और जैसे ही फेंका एक नेट अंदर गया और दो नेट बाहर ही रह गए। तो ओपोनेंट को ऐसा लगा कि नेट तो अंदर जाने वाला है, क्यों ना इसको जाके मार देता हूं। लेकिन उसको क्या पता था कि मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूं अवेकनिंग alvaro। फोर्थ टेस्ट हम लोग का होने वाला है ब्लैक हाउस में। तो जैसा आप सभी को पता है कि नॉर्मल alvaro से जब आप नेट कुक करते हो और उसको टॉस करते हो किसी घर के अंदर, तो वहां पे ओपोनेंट इजीली बच जाता है, क्योंकि एक नेट को डॉज करना इतनी बड़ी बात नहीं होती है। वो सिंपली ग्लू वॉल लगा लेता है या फिर दूसरे रूम में चला जाता है, जैसा आप वीडियो में देख सकते हो। अब सेम चीज हम लोग देखने वाले हैं अवेकनिंग alvaro के साथ। तो जैसे ही यहाँ पे मैंने नेट कुक करा, ओपोनेंट ने जस्ट अपनी पोजीशन बदल ली, मतलब वो सामने वाले रूम में चला गया। अवेकनिंग alvaro से जैसे ही मैंने नेट फेंका, एक नेट तो पहले वाले रूम में ही रह गया, बट ओपोनेंट जिधर गया था ना, बाकी के दो नेट उसी की तरफ चले गए। मतलब अवेकनिंग alvaro के नेट्स ओपोनेंट का पीछा कभी नहीं छोड़ेंगे, तो इसीलिए अवेकनिंग alvaro हाउस के अंदर भी बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि आप एक नेट फेंकोगे और ओपोनेंट के पास तीन तीन नेट जाएंगे, तो मतलब रूम के हर कॉर्नर तक आपके नेट्स पहुंचने वाले हैं, तो भागने का रास्ता बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है। अवेकनिंग alvaro के आने के बाद स्नाइपर टावर के ऊपर सबसे ज्यादा कैंपिंग टफ होने वाली है, क्योंकि अभी नॉर्मल alvaro से ही बचना बहुत ही ज्यादा मुश्किल था, लेकिन अब अवेकन alvaro के तीन तीन नेट से स्नाइपर टावर के ऊपर कैंपिंग करना क्लोज टू इम्पॉसिबल हो जाएगा। अवेकनिंग alvaro तो ओपी कैरेक्टर होने वाला है, लेकिन क्या हो अगर आप free fire में अपने ओपोनेंट को वॉल के आर पार मार सको। तो आपकी स्क्रीन पे लेटेस्ट टिप्स एंड ट्रिक्स आ चुकी है, जिसको देखने के बाद आप भी वॉल के आर पार अपने ओपोनेंट को मार सकोगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और चैनल के सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस कर देना। मिलते हैं फैमिली आप सबसे next time, till then signing off.